भैया मोदी के अब की बार 400 पार का नारा दिया है। 400 पार के नारे के साथ धनबाद प्रत्याशी ढुल्लू महतो की जनसभा पर सुदेश महतो ने कहा कि मोदी के नारे पे वे आ, साकार होते देख रहे हैं। उन्होंने ढुल्लू महतो के रिकॉर्ड मतों से बीजेपी विजय होने का भी भविष्यवाणी की है। आपको बता दें कि उनसे बातचीत की हमारे सहयोगी भावना ने, देखिए।
सुदेश महतो इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। 400 पार का नारा प्रधानमंत्री देते हैं और कहते हैं कि बीजेपी को 370 पार लगाना है। ऐसे में Jharkhand में आजसू के कंधे पर भी एक बड़ी ज़िम्मेदारी है। ग्राउंड में जा रहे हैं, लोगों का समर्थन किस तरीके से देख पा रहे हैं?
देखो, ये चुनाव का अभी प्रारंभ है। हमारे यहाँ ये आज हम लोग आए थे, ये दूसरे चरण का, यहाँ का दूसरा चरण का आज नॉमिनेशन था, वहाँ पर हम लोग आए हैं। चौदह सीट हमारा है, हमारे राज्य की जवाबदेही में 400 में से चौदह सीट है। पिछले बार हम सभी लोगों ने मिलकर भारतीय जनता पार्टी आजसू ने मिलकर ग्यारह और एक बारह सीट पर विजय हासिल किया, दो पर हम लोग पराजित हुए थे। अब इस बार का लक्ष्य है, अगर 400 देश के सामने प्रधानमंत्री जी का लक्ष्य है तो हमारा भी लक्ष्य है कि जो बचे हुए दो सीट में भी पार्टी को विजय दिलाना, NDA को विजय दिलाना।
सुदेश जी, अभी आप ढुल्लू महतो के जनसभा से होकर आए, आपने जब जनसभा को संबोधित किया तो लोगों ने भी बराबर के नारे लगाए। ऐसे में अब सवाल ये बनता है कि धनबाद से बिल्कुल लगा हुआ है गिरिडीह लोकसभा क्षेत्र और आप ही के प्रत्याशी चुनावी मैदान में है। एक जगह से दूसरी जगह जो संदेश आपने दिया वो संदेश पहुंच पाएगा?
बिल्कुल से जब हम लोग किसी मंच पे होते हैं तो मंच कभी-कभी किसी केवल एक विधानसभा या लोकसभा को इंगित नहीं करता है, और खासकर ये तो बड़ा चुनाव है, ये तो देश का नेता चुनने का बारी है और देश के नेता का चयन होगा, देश के प्रधानमंत्री, देश के अगुवा का चयन होगा। तो निश्चित रूप से ये जब ये बातें मंच पर चलती है तो पूरे चौदह के लिए चलती है, और हम सभी लोग वही कहते हैं कि चौदह के चौदह, तेरह जगह फूल और एक फल साथ में जाएगा, फल फूल साथ में।
आप जब स्टेज पे थे, आपने भजनलाल शर्मा जी जो कि राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं, उनको भी फूल और फल के बारे में कहा तो उन्होंने उनके पीछे पूरी महिमा बता डाली। तो ऐसे में आपको लगता है कि जनता इस महिमा को समझ पा रही है?
मैंने परिभाषित किया है, क्योंकि जब वो रामलला के आने की बात कर रहे थे तो उनके अर्पण भी फूल और फल ही करना है ना हम लोग को, तो ही यहाँ जोड़ी है, यहाँ पर फूल फल की जोड़ी है, और इस राज्य और देश को तो फूलने फलने का अवसर ही तो देना है।
हम ये देख रहे हैं कि जैसे जैसे राजनीतिक सरगर्मियां बढ़ रही है, बयानबाजियों के बयारे अब बढ़ने लगी है, मंगलसूत्र को लेकर टिप्पणियां शुरू हो गई है, हिंदू मुस्लिम को लेकर जो है लोग अपनी बातचीत रख रहे हैं, यहाँ तक कि नेता भी इसमें गोता लगाते हुए नजर आ रहे हैं और आरोप और प्रत्यारोपों की एक लंबी फेहरिस्त तैयार हो रही है।
देखो, ये चुनाव में का केंद्र आम आदमी होना चाहिए, मैं हमेशा कहता हूँ, और बाकी चीजों के लिए आप राजनीतिक बहस कर सकते हैं, राजनीतिक उदाहरण पेश कर सकते हैं, वो चीजें चल सकती है, राजनीति में चलता है, लेकिन बेस आप देश की तरक्की पर बात करिए, देश के लोगों के वर्तमान हालत पर और देश की ग्लोबली प्रतिष्ठा पर बात करिए, तो वहां पर नेतृत्व करते हुए केवल NDA आपको दिखाई देगा और मोदी जी दिखाई देगा।
रोजगार, शिक्षा, पलायन, चिकित्सा, ये तमाम बड़े मुद्दे जिस पर बात होनी चाहिए।
ये प्राथमिकता हम लोग ने किया है, इस NDA के मैनिफेस्टो में बड़ा स्पष्ट रूप से उन चीजों पर बल दिया गया है, खासकर महिलाओं के ऊपर, युवाओं के ऊपर, रोजगार सृजन के ऊपर ये काम चल रहा है। सोचो, 140 करोड़ का यह देश कोविड के जो अवस्था के बाद इतने लोगों को खोना, फिर देश को खड़ा करना और देश को खड़ा करके फिर से उसी रफ्तार पर आगे बढ़ाना, ये तो इतना बड़ा चैलेंज है। और राजनीतिक इस चैलेंज में मैंने इतनी हिम्मत के साथ देश की मान प्रतिष्ठा को आगे मोदी जी आप बढ़ा रहे हैं।
जेएमएम कांग्रेस को टक्कर में कैसे देखते हैं? आजकल प्रेस कॉन्फ्रेंस का दौर भी शुरू हो गया है। कांग्रेस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रही है कि NDA कितनी आसानी से झूठ बोल लेते हैं, NDA के लीडर आखिर इतनी हिम्मत लाते कहाँ से?
इंडिया गठबंधन का सबसे गठबंधन ही प्रश्न चिन्ह पर है। ये चुनाव ही उनका धोखे से लिया गया मतदान कहलाएगा, क्योंकि आपने गठबंधन तो बनाया, दल की गिनती तो दे दी, नेताओं को तो मंच पे खड़ा कर दिया, लेकिन मंच में अगुवा कौन होगा, देश का अगले प्रधानमंत्री का नेतृत्व को आपका कौन करेगा, उस पद को कौन भरेगा, अभी तक जनता के सामने ला नहीं पाए। तो आप देश के साथ धोखा कर रहे हैं। देश को चलाने वाला शख्स को देश के लोगों को जानने का हक है, हर वोटर को जानने।
तो चलिए, जनता को कौन ठग रहा है इसके लिए जनता खुद भी समझदार है। जैसे वो वोट देना जानती है वैसे सत्ता से उतारना भी जानती है। बहरहाल NDA वर्सेस इंडिया गठबंधन की लड़ाई है, लेकिन अब जनता को तय करना है कि किसको सत्ता सियासत का ताज देना है और किसको जमीन पर बिठाना है। कैमरा पर्सन प्रवीण के साथ मैं भावना, News11 Bharat, धनबाद लोकसभा क्षेत्र।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।